नमस्कार, आज हम इतिहास कक्षा कक्षा 10 का दूसरा अध्याय देखेंगे, जिसमें हम भारत इंडो चाइना जिसको कहते हैं, भारत चीन क्षेत्र के बारे में समझेंगे। तो जो इंडो चाइना का क्षेत्र है उसका अगर हम पुराना वर्जन देखें और अभी का वर्जन देखें तो उसमें ये बेसिक डिफरेंस है। इंडो चाइना के क्षेत्र में तीन राष्ट्र आते हैं, वियतनाम, लाओस और कंबोडिया। लाओस जो है वो लैंडलॉक्ड है, मतलब उसके आसपास कहीं भी आपको पानी का स्रोत या पानी उसको टच नहीं कर रहा है। अब यहाँ पर अगर देखें तो ये जो वियतनाम है ये पुराने काल में तीन हिस्सों में बटा हुआ था, टोकिन, अनाम और कोचिन चाइना। जो कोचिन चाइना था वो इसका दक्षिण मोस्ट हिस्सा था। टोकिन और अनाम जो था उसमें फ्रांस और चाइना का युद्ध हुआ था और फ्रांस ने इन दोनों हिस्सों को अपने अंडर में, अपने कब्जे में ले लिया था। तो ये एक बेसिक डेवलपमेंट था। 1945 में हम कहते हैं कि वियतनाम आज़ाद हुआ, पर उसके तीन दशक बाद तक भी वहाँ पर रिपब्लिक वो घोषित नहीं हो पाया और उसको उसके बाद भी लगभग तीन दशक लगे और 1975 में जाके जब हम कहते हैं यूनिफिकेशन ऑफ वियतनाम फाइनली हुआ था। अगर वियतनाम में हम देखें, जो वियतनामीज इलाइट थे वो मुख्यतः चाइनीज़ फिलॉसफी को मानने वाले थे, तो यहाँ पर चाइना का बहुत बड़ा दबदबा था। जब हम एजुकेशन की या शिक्षा के क्षेत्र की बात करते हैं तो फ्रांस की ये इच्छा थी कि यहाँ पर हम फ्रेंच को लाएं, फ्रेंच भाषा का यहाँ पर विस्तार करें। पर यहाँ पर सबसे बड़ा इशू क्या था, एक तरफ तो वो लोगों में एजुकेशन या साक्षरता फैलाना चाहते थे, पर दूसरी तरफ उन्हें डर लगता था कि अगर यहाँ के लोग शिक्षित हो गए तो वो हमें ही यहाँ से निकाल देंगे या हमारा यहाँ पर अस्तित्व कम होने लगेगा। जो हमारी नौकरियाँ अभी फ्रेंच लोग कर रहे हैं वो अब वियतनामीज़ लोगों के पास चली जाएगी। तो जो लोकल फ्रेंच के सिटीजन्स वहाँ पर रहते थे उन्हें भी इस चीज़ का भय था। 1925 के आंकड़ों को अगर देखा जाए तो 17 मिलियन जो जनसंख्या थी उसमें से सिर्फ 400 लोग ही स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट को क्लियर कर पाए थे। तो वहाँ पर शिक्षित समुदाय की संख्या बहुत ही कम थी। तीन चीज़ें थी जिससे वियतनाम बहुत बुरी तरह से जूझ रहा था। पहला, वहाँ पर जनसंख्या का दबाव बहुत ज़्यादा था। दूसरी, वहाँ पर साक्षरता और शिक्षा बहुत कम थी। और तीसरा, एक एग्रीकल्चर या कृषि बहुल क्षेत्र होने के बावजूद भी वहाँ पर कृषि में जो प्रोडक्टिविटी थी, जो उत्पादन था, वो बहुत कम था। तो ये तीनों ही क्राइटेरियाज थे जो वियतनाम को प्रभावित कर रहे थे। अब जब फ्रांस ने वियतनाम को अपनी कॉलोनी बनाने की बात की तो उसके कुछ प्रमुख बातें दिमाग में थी। पहली चीज़ तो वो ये मानता था कि वियतनाम का जो क्षेत्र है वो बहुत ज़्यादा नेचुरल रिसोर्सेज में रिच है, वहाँ पर खूब सारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं, तो वहाँ पर हम बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट कर सकते हैं। दूसरा उसका मानना ये था कि अगर फ्रांस वियतनाम को डेवलप कर दिया जाए तो वहाँ पर हम लोगों की बाइंग कैपेसिटी बढ़ा सकते हैं या लोगों की खरीदने की क्षमता बढ़ा सकते हैं। फलस्वरूप क्या होगा? फलस्वरूप ये होगा कि वहाँ पर जितने भी लोगों का डेवलपमेंट है वो और बेहतरीन हो सकता है और वो यहाँ से हमसे सामान खरीदेंगे तो हमें ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा। तो एक बिजनेस नज़रिए से अगर सोचा जाए तो वो भी एक बहुत बड़ा, बहुत बड़ी चीज़ थी जो उनके दिमाग में थी। तो ये सारी चीज़ें वहाँ पर चल रही थी। तो इसके चलते वहाँ पर नहरों का निर्माण किया गया ताकि ज़्यादा से ज़्यादा खेती हो सके, चावल की खेती में वृद्धि हो सके। वियतनाम एक समय पे थर्ड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर बन गया था विश्व का। फिर वहाँ पर ट्रांस इंडो चीन रेलवे का नेटवर्क डेवलप किया गया जो कि दक्षिण और उत्तरी वियतनाम को जोड़ेगा। इसका एक एक्सटेंशन 1910 में यूनान प्रोविंस में चाइना तक गया और दूसरा एक्सटेंशन फोमिन में कंबोडिया की जो कैपिटल है वहाँ तक गया, सियाम के क्षेत्र को होकर। तो ये सारे डेवलपमेंट्स थे। दूसरी तरफ पॉल बर्नार्ड थे जो कि नीति निर्मातक थे और उन्होंने कहा कि अर्थव्यवस्थाओं को विकसित करना बहुत आवश्यक है और जब तक वहाँ की इकोनॉमी डेवलप नहीं होगी उसको कॉलोनाइज करने का कोई भी इम्पोर्टेंस नहीं है या उसको कॉलोनाइज करने से कुछ भी फ़ायदा नहीं होगा। इसी तरह फ्रांस में, सॉरी वियतनाम में लोगों के प्रति जापान को लेके एक बहुत अच्छा नज़रिया था। वो ये देखते थे कि जापान ने रशिया को हराया है तो हम अगर जापान से शिक्षा ले सके तो हम वियतनाम को भी बाहर कर सकते हैं। तो इसके चलते गो ईस्ट मूवमेंट चला nineteen ninety, nineteen ओ सेवन, nineteen ओ एट में और इस समय उन्होंने ये देखा कि हम किस तरीके से जापान से इंस्पिरेशन लेके फ्रांस के साथ हम भी वही कर सकते हैं। पर जब फ्रेंच एजुकेशन वहाँ पर धीरे धीरे इंट्रोड्यूस हुई तो छोटी कक्षाओं में वियतनामीज़ पढ़ाई जाती थी, बड़ी कक्षाओं में फ्रेंच पढ़ाया जाता था। अब जो पढ़ाने वाले थे वो मोस्टली वियतनामीज़ थे, तो उन्होंने धीरे धीरे वियतनाम, फ्रांस को क्रिटिसाइज़ करना शुरू कर दिया और लोगों के मन में, स्टूडेंट्स के मन में एक क्रिटिसिज्म का भा, की भावना जागृत हो गई। उसके फलस्वरूप वहाँ पर ये हुआ कि लोगों में एक विद्रोह की भावना पैदा हो गई और उन्होंने अपनी अपने राजनीतिक दल बनाने की कोशिश की, जैसे पार्टी ऑफ यंग अन्नान उन्होंने बनाया, यंग आ, उनके जर्नल्स निकाले जो अन्नानिस्ट स्टूडेंट्स ने निकाले थे। तो इस तरीके के डेवलपमेंट्स वहाँ पर हो गए। इसी तरीके से अगर हम प्लांटेशन के क्षेत्र में देखें तो रबर और चावल जो थे वो मुख्यतः फ्रेंच के कब्जे में थे या कुछ इलाइट जो फ्रेंच वियतनामीज पॉपुलेशन थी जो कि मुख्यतः चाइनीज़ को प्रेफर करती थी, चाइनीज़ कल्चर और चाइनीज़ लैंग्वेज को प्रेफर करती थी, उनके हाथ में थे। तो ये सारा जो था ये सिर्फ एक सेक्शन ऑफ पीपल के पास था और जो आम आदमी थे वो इसके अगेंस्ट थे। फ्रेंच जो है वहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन के सख्त खिलाफ थे। शिक्षा के क्षेत्र में किस तरीके से डेवलपमेंट हुआ वो हमने देखा। इसी में टोकिन फ्री स्कूल बना जिसने पश्चिमी शैली को प्रमोट किया। उन्होंने कहा कि वेस्टर्न एजुकेशन होनी चाहिए, साइंस, फ्रेंच ये सब आना चाहिए, पर इसके साथ साथ उन्होंने बोला कि वेस्टर्न आउटफिट्स भी ज़रूरी हैं, तो छोटे बाल होने चाहिए, जबकि वियतनामीज ट्रेडिशनली लंबे बाल पसंद करते थे। तो ये सारे डेवलपमेंट्स जो है वहाँ पर लोगों को, लोगों की मानसिकता को प्रभावित करने लगे।
कई दशकों तक ये सब चलता रहा और एक ब्रीफ टाइमलाइन यहाँ पर दी हुई है। इसमें एक प्रमुख नेता थे हो ची मिन, जिन्होंने प्रमुख कार्य किया था वियतनाम के यूनिफिकेशन में। तो वहाँ पर जो विद्रोह हुआ उसके बारे में और फाइनली जो पेरिस शांति संधि हुई थी, जो यूएस और वियतनाम के बीच में जो ट्रीटी साइन हुई थी, वो दो ट्रीटी, वो दो इवेंट्स बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुआ था वहाँ पर, वो था प्लेग। अब वहाँ के क्षेत्र में आधे हिस्सा हनोई का फ्रेंच के अंडर में था और आधा वियतनाम के अंडर में था। जो फ्रेंच के अंडर में हिस्सा था वो शहरें, वो रास्ते बहुत ही अच्छे तरह से बने हुए थे, जबकि जो वियतनाम का लोकल क्षेत्र था वो बहुत ही गरीब था और वहाँ पर ज़्यादा डेवलपमेंट्स नहीं देखे गए थे। पर यहाँ पर बहुत अच्छी सीवरेज लाइन थी। अब जब प्लेग फैला तो चूहों के लिए सबसे पसंदीदा जगह सीवर लाइंस होती हैं, तो वो इन सीवर लाइंस के ज़रिए फ्रेंच के घरों में निकलने लग गए। इस चीज़ से फ्रेंच लोग बहुत डर गए। उन्होंने बोला कि अब हमें एक रैट हंट प्रोग्राम शुरू करना पड़ेगा या चूहे पकड़ने का आंदोलन शुरू करना पड़ेगा। तो वियतनामीज़ लोगों को बोला, वहाँ के लेबरर्स को बोला कि तुम चूहे पकड़ के लाओ, जितने चूहे पकड़ के लाओगे उतना तुम्हें इनाम दिया जाएगा। बाद में उन्होंने इसको बोला कि अगर तुम सरकार के सामने चूहे की पूंछ पेश करते हो तो तुम्हें चूहे का तुम तो तुम्हें चूहे पकड़ने का इनाम दिया जाएगा। अब वो ला ला के अलग अलग पूंछ पेश करने लग गए। अब जब वो पूंछ पेश करते जा रहे थे तो वापस चूहे की नई पूंछ थी और वो बार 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 उस पूंछ को काम में लिए जा रहे थे। तो इसको उन्होंने क्या बोला, एक बाउंटी प्रोग्राम हो गया। तो लोगों ने इसको एक व्यवसाय बना लिया कि उन्होंने अपने घर में चूहे पालना शुरू कर दिया। फाइनली इस प्रोग्राम को अबॉलिश कर दिया गया, इस प्रोग्राम को समाप्त कर दिया गया। अब जैसा यहाँ पर हमने देखा कि लोगों ने किस तरीके से चेंजेस किए, उसी तरीके से धर्म भी एक बहुत कंफ्यूजिंग चीज़ थी यहाँ पर, क्योंकि तीन प्रमुख धर्म थे यहाँ पर। कन्फ्यूशनिज्म था जो लोकल धर्म था और बौद्ध धर्म था। जब फ्रेंच आए तो वो अपने साथ क्रिश्चियनिटी लाए, खूब सारे कैथोलिक मिशनरीज खोली गई, खूब सारे फोर्स्ड कन्वर्जन्स करवाए गए और कई सारे धर्म के आंदोलन करवा आंदोलन करवाए गए और लगभग तीन लाख लोगों को कैथोलिक मिशनरीज द्वारा कन्वर्ट किया गया। तो ये चीज़ लोगों के मन में बहुत गहरा असर कर गई। वहाँ पर फूसो करके एक व्यक्ति थे, उन्होंने हाव हाव आंदोलन की शुरुआत की। तो उनको लोग मानते थे कि इनके पास चमत्कारी शक्तियाँ हैं, ये शराब के खिलाफ, ये नशे के खिलाफ, ओपियम के खिलाफ, गैम्बलिंग के खिलाफ बोलते थे और लोगों को बहुत सारी शिक्षा देते थे। पर फ्रेंच को उनसे खतरा लगा, उनको लगा कि ये हमारे धर्म को फैलाने में बाधक हैं। तो उन्होंने बोला कि ये तो मेंटली इल है, ये मानसिक तौर पे संतुलित नहीं है और इसको मानसिक अस्पताल भेज देना चाहिए। वो वहाँ पर जाके भी वहाँ के डॉक्टर्स को डॉक्टर्स को धीरे धीरे बदलने लग गए। वहाँ के डॉक्टर्स भी उसके फॉलोअर बन गए। फ्रेंच डॉक्टर्स को और वहाँ के लोकल डॉक्टर्स को ये प्रेशराइज किया गया कि ये कहा जाए कि ये मानसिक मानसिक रूप से असंतुलित हैं। पर क्योंकि वो डॉक्टर्स भी उनमें बिलीव करने लग गए थे, उनको फॉलो करने लग गए थे, उन डॉक्टर्स ने भी ये कहने से इनकार कर दिया। फाइनली उनको एग्जाइल में लाओस भेज दिया गया और उनके जितने भी फॉलोअर्स थे उनको कंसंट्रेशन कैंप में भेज दिया गया। अब जब विचारों की बात हुई, जब आधुनिकीकरण की बात हुई, तो इसमें दो विचार आए। एक विचार ये कहता था कि वियतनामीज कल्चर को बनाए रखा जाए, फ्रेंच के खिलाफ आवाज़ उठाई जाए। दूसरा कल्चर ये कहता था कि फ्रेंच को रखा जाए, फ्रेंच चीज़ों को अपनाया जाए, उसकी अच्छी बातों को अपनाया जाए और अपने राष्ट्र को डेवलप किया जाए। तो जो पहली फिलॉसफी थे उसके फॉलोअर जो थे उन्होंने कहा कि हम जो है एक कन्फ्यूजनिज्म की सोसाइटी बनाएंगे जिसको रिवोल्यूशनरी सोसाइटी या क्रांतिकारी सोसाइटी का उन्होंने नाम दिया। और उन्होंने एक बुक लिखी जिसमें वियतनाम का नुकसान के इतिहास के बारे में लिखा और उन्होंने कहा कि किस तरीके से फ्रांस के द्वारा और दूसरे देशों के द्वारा वियतनाम को नुकसान हुआ है और अब हमें इस फिलॉसफी को और आगे नहीं बढ़ाना है। दूसरी तरफ फान चू ट्रिन थे, उन्होंने कहा कि हमें इससे बहुत फ़ायदा हुआ है, हमने डेमोक्रेटिक गणतंत्र होने का आइडिया लिया है और हमें लोकतांत्रिक गणतंत्र बनने में ये मदद कर सकते हैं। तो कानूनी क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में, कृषि के क्षेत्र में निश्चित तौर पे हमें इनसे आइडियाज़ लेने चाहिए। फिर गो ईस्ट आंदोलन के बारे में हमने बात की कि किस तरीके से डेवलपमेंट हुआ। अब अगला था समाजवादी आंदोलन या कम्युनिस्ट डेवलपमेंट जो हम कहते हैं। तो यहाँ पर डोमिनो इफेक्ट की बात हुई। डोमिनो इफेक्ट का मतलब था हो ची मिन्ह जो थे वो वियतनामीज कम्युनिस्ट पार्टी के संस्थापक थे और इस पार्टी का बाद में नाम बदल के इंडो चाइना कम्युनिस्ट पार्टी कर दिया गया था। डोमिनो इफेक्ट का मतलब होता है कि अगर एक देश में कम्युनिज्म है तो उसके आसपास के सभी देशों में कम्युनिस्ट फिलॉसफी धीरे धीरे फैलती जाएगी। तो अब इस फैलाव से किसको खतरा था? इस फैलाव से अमेरिका को खतरा था। अमेरिका ये नहीं चाहता था कि जो कम्युनिज्म है उसका एक्सपांशन बढ़े, तो अमेरिका ने युद्ध के लिए वियतनाम में ट्रूप्स भेजे और यहाँ पर बहुत टाइम तक युद्ध हुआ। ये वियतनाम का क्षेत्र दो हिस्सों में बटा था, उत्तरी वियतनाम और दक्षिणी वियतनाम। उत्तरी वियतनाम जो था वो मिन के अंडर में था और दक्षिणी वियतनाम बाओ दाई के अंडर में था। बाओ दाई जो थे वो एक फ्रेंच सरकार के पपट रूलर या कठपुतली शासक थे, जो कि बाद में हट के दीम के अंडर में आ गया। और दीम जो था बहुत ही ऑटोक्रेटिक और रिप्रेसिव रूलर था, जो सभी चीज़ों को सप्रेस करके दबा के रखना चाहता था। तो ये एक कॉन्फ्लिक्ट जो उत्तरी और दक्षिणी क्षेत्र में चल रहा था वो बहुत इंपॉर्टेंट था। मिन जो थे वो यूरोप का टूर करके आए थे, तो उनके दिमाग में यूरोप में जो कम्युनिस्ट पार्टीज फैली थी उनका एक बहुत बड़ा इम्प्रिंट था। और वो जब यहाँ पर लौटे तो 1943 में उन्होंने अपना नाम बदल के हो ची मिन्ह कर लिया और 1960 सिक्सटी नाइन में उनकी मृत्यु हो गई थी, पर उस पूरे दौरान में उन्होंने बहुत सारे डेवलपमेंट किए। सबसे प्रमुख डेवलपमेंट है हो ची मिन ट्रेल जो उन्होंने चालू की। इस ट्रेल का मुख्य उद्देश्य था उत्तर से दक्षिण तक एक पूरी रास्ता बनाया जाएगा और ये रास्ता मुख्यतः लाओस और कंबोडिया के क्षेत्रों को कवर करता था और वहाँ से वियतनाम में ब्रांच होता था और बाकी क्षेत्र इसका वियतनाम में आता था। इस पूरे रास्ते का मुख्य उद्देश्य ये था कि उत्तरी क्षेत्र से दक्षिणी क्षेत्र में लगभग बीस हज़ार ट्रूप्स या बीस हज़ार सैनिक हर महीने भेजे जा सकते थे। एक एक सैनिक इतना शक्तिशाली माना गया था उस समय पे कि पैदल में वो 25 किलो का वजन उठा के चल सकता था और साइकिल से वो लगभग 70 किलो का वजन ले जा सकता था। ट्रैक्टर्स वगैरह का भी इस्तेमाल उस समय किया गया था। पूरे रास्ते पे support camp, hospital, support base systems लगाए गए थे और जहाँ पर भी थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन डैमेज होता था उसको इमीडिएटली रिपेयर रिपेयर किया जाता था। तो ये जो हो ची मिन ट्रेल थी ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट यूनिफाइंग फैक्टर था जिसने बाद में एनएलएफ या नेशनल लिबरेशन फ्रंट को एक गति दी थी। और फाइनली साउथ में सैंगोइन में जो पैलेस था उसको सरेंडर कर दिया गया था और यहाँ पर यूनिफिकेशन ऑफ वियतनाम को डिक्लेयर कर दिया गया था 75 में मिन की मृत्यु के उपरांत। तो ये सारे डेवलपमेंट्स उस समय बहुत ही इंपॉर्टेंट थे। तो किस तरीके से अलग-अलग क्षेत्र में डेवलपमेंट हुए, कम्युनिस्ट वियतनामीज कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना हुई, फिर जापान से हमने देखा कि किस तरीके से इंस्पिरेशन लिया और जापान का जो ऑक्यूपेशन उस क्षेत्र में था उसको किस तरीके से रोकने की कोशिश की गई। तो एक नए गणतंत्र की बात हुई थी। तो नए गणतंत्र का मुख्य आइडिया ये था कि हम यहाँ पर एक पूरा नया रिपब्लिक स्थापित करेंगे और यहाँ पर जितने भी सैनिक बल हैं उनको नष्ट कर देंगे और यहाँ पर फ्रेंच की जो क्रांति है या फ्रेंच का जो दबदबा है उसको अब हम स्वीकार नहीं करेंगे। तो ये सारे डेवलपमेंट्स को लेके वहाँ पर एनएलएफ राष्ट्र की स्थापना की बात हुई। और फाइनली जब अमेरिका और वियतनाम का युद्ध हुआ तो जैसा कि हमने कहा डोमिनो इफेक्ट या कम्युनिज्म को रोकने के लिए यूनाइटेड स्टेट्स आया, लगभग तीन मिलियन लोग आर्मी के यहाँ पर भेजे गए, मिलिट्री के यहाँ पर भेजे गए और जो ये तीन मिलियन लोग आए थे वो मुख्यतः मिडिल क्लास वर्कर्स और उनके बच्चे थे। तो बहुत टाइम तक अमेरिका में इसका क्रिटिसिज्म भी हुआ। फाइनली कई सारी मूवीज़ रिलीज़ की गई, जैसे ग्रीन बेट में ये कहा गया कि युद्ध ज़रूरी है, एपोक्लेप्स में ये कहा गया कि एक मॉरल कन्फ्यूजन है कि युद्ध में जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। तो इस तरीके के अलग-अलग विचार सामने आए और ये जो यूएस वियतनाम वॉर था ये पहला टेलीविज़न वॉर माना गया क्योंकि डेली कवरेज टीवी पे आने लगी थी। <coughs> सॉरी, हो ची मिन ट्रेल की हमने बात की कि किस तरीके से डेवलपमेंट हुआ।
फाइनली महिलाओं का एक बहुत ज़बरदस्त रोल था वियतनाम के इंडिपेंडेंस में। बहुत सारी महिलाएं युद्ध में सामने आई, बहुत ही ब्रेव और शक्तिशाली मानी गई थी। एक महिला ऐसी थी जिन्होंने एक जेट को सिर्फ 20 बुलेट में समाप्त कर दिया था। एक महिला बचपन में ही अनाथ हो गई थी, पर उन्होंने जंगल में जाके अपनी एक आर्मी बनाई और चाइनीज़ लिबरेशन के अगेंस्ट फाइट किया। तो ये सारे अलग अलग एग्जाम्पल्स हैं जो यहाँ पर लिस्टेड हैं, आपके हैंडआउट्स में भी अवेलेबल हैं कि उन्होंने किस तरीके से वो लोग सामने आए और उन्होंने अपना प्रतिरोध या अपना रिवोल्यूशनरी आंदोलन दिखाया और फाइनली <clears throat> डेमोक्रेसी सामने आई और वियतनाम का एकीकरण हुआ, एकीकरण हुआ या यूनिफिकेशन हुआ। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है जो हमने देखा। अगले चैप्टर में हम भारत में किस तरीके से राष्ट्रवाद का फैलाव हुआ या नेशनलिज्म स्प्रेड हुआ उसके बारे में बात करेंगे। अगर आपको कोई भी डाउट्स हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख दीजिए, हम ज़रूर से ज़रूर उसका आंसर देने की कोशिश करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।